Assalamualaikum viewers, I am Aqeel Rahman and you are watching NIST Academy. Today our topic is gaseous exchange in humans. जैसा कि आप प्रीवियस लेक्चर में गैसेस एक्सचेंज इन प्लांट्स सीख चुके हैं, तो इस लेक्चर में आज हम गैसेस एक्सचेंज इन एनिमल्स सीखेंगे कि गैसेस का तबादला एनिमल्स में कैसे होता है। तो लास्ट टाइम हमने ये सीखा था कि प्लांट्स गैसेस के तबादले के लिए कोई स्पेसिफिक ऑर्गन्स नहीं रखते, मतलब उनके ऑर्गन्स नहीं होते जिनके ज़रिए वो गैसेस एक्सचेंज करें। लेकिन अगर हम हायर एनिमल्स की बात करते हैं इंक्लूडिंग ह्यूमंस, इंसानों की, तो इनके स्पेशल ऑर्गन्स मौजूद हैं जिनके ज़रिए रेस्पिरेटरी जो respiratory system यानी कि इनके अंदर मौजूद है, जिसके ज़रिए ये गैसेस का तबादला करते हैं। तो अब मैं आज कोशिश करूंगा कि आपको ये चीज़ क्लियर कर दूं, डिस्कस कर लूं डिटेल के अंदर कि किस तरह respiratory system के ज़रिए humans and animals can exchange gases, कि गैसेस का वो तबादला करते हैं। तो स्टार्ट मैं करता हूँ कि in humans and other animals gases exchange is carried out by respiratory system. जो मैं अभी अभी आपको पहले बता चुका हूँ कि जो इंसान हैं या हायर एनिमल्स हैं उनके अंदर जो गैसेस का तबादला होता है वो respiratory system के ज़रिए होता है। यानी कि पौधों की तरह हर सेल जो है वो गैसेस का तबादले का ज़िम्मेदार नहीं है, बल्कि एक निज़ाम अल्लाह ताला ने हमारे अंदर बना दिया है और उस निज़ाम के तहत हम गैसेस का तबादला करते हैं। तो बात करता हूँ मैं जहाँ पे respiratory system की, तो respiratory system मेजर दो यानी कि पार्ट्स रखता है। अब respiratory system के वो मेजर दो पार्ट्स कौन से हैं? वो दो ये हैं, एक है air passage way, यानी कि हवा का रास्ता, कि किस रास्ते के ज़रिए हवा जो है वो जिस्म में दाखिल होती है और वापस जिस्म से बाहर जाती है, यानी वो पाथ जिस पाथ को फॉलो करते हुए air enter into the our body and emit out, release out to to the environment। ठीक है, तो दूसरा हिस्सा कौन सा है? दूसरा हिस्सा है लंग्स, फेफड़े। तो आज मैं कोशिश करूंगा कि हम air passage way को स्टडी करें।
लंग्स हम इंशाअल्लाह बाद में करेंगे, अभी आज हम air passage way को डिटेल में स्टडी करते हैं कि air passage way क्या है, क्या किरदार है इसका respiratory system के अंदर। तो इसकी air passage way को डिफाइन तो इस तरह से किया जा सकता है कि air passage way is a path, ये पाथ है थ्रू which, जिसके ज़रिए air comes into our body and release out and take out, बाहर निकाली जाती है towards the to the environment, environment के अंदर। तो ये इसकी डेफिनेशन भी बनती है। अच्छा, अब मैं इसके सबसे पहले आपको पार्ट्स के कुछ ख़ास पार्ट्स जो हैं इसके air passage way के, वो मैं आपको पहले बता देता हूँ one by one. Number one है nasal cavity, ये air passage way का बुनियादी हिस्सा है, ठीक है। दूसरा nostrils nasal cavity का ही हिस्सा है। pharynx, pharynx भी एक बहुत ही यानी कि समझ लें कि बुनियादी जो है हिस्सा है air passage way का। उसके बाद glottis है, इसका भी बड़ा अहम किरदार है। एपिग्लॉटिस है, ये glottis की हेल्प के लिए होता है, उस उसके जो है ना उसके किरदार के अंदर इसका थोड़ा बहुत किरदार होता है। उसके बाद voice box, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इससे स्पीच यानी कि आवाज़ पैदा होती है, जिससे इंसान जो है बातें करते हैं या हमारी जो लैंग्वेज है वो बनती है। इस तरह windpipe, ये हवा की नाली है जिसके ज़रिए जो है ना हमारे फेफड़ों तक हवा जाती है। इस तरह bronchi, bronchi नालियाँ हैं जिसके ज़रिए हवा जो है वो डिफरेंट एरिया में फैलती है। इस तरह bronchioles फिर फर्दर छोटी छोटी नालियाँ हैं, ठीक है। इस तरह alveoli, alveoli एयर स्पेसेस होती हैं, मतलब छोटी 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 थैलियाँ हैं हवा की, और पूरा फेफड़ा जो होता है वो इन्हीं से बना हुआ होता है। इस तरह alveolar ducts हैं। तो ये तो मैंने आपको सारे पार्ट्स बता दिए हैं कि कौन कौन से पार्ट्स जो है वो air passage way बनाते हैं। तो अब मैं इन पार्ट्स को एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। पहले नंबर पे हम देखते हैं nasal cavity, कि nasal cavity क्या है। अब nasal cavity जो उसका पोर्शन जो है वो इतना है कि नोज़, आपको पता है हमारा एक ऑर्गन है नोज़, ठीक है। अब ये जो nasal cavity है ये नोज़ इसको एनक्लोज करता है, ठीक है, या हम इसको कह सकते हैं कि जो नोज़ है ये एक्सटर्नल ओपनिंग्स हैं nasal cavity की। यानी ये यहाँ पे अगर हम देखते हैं, ये यहाँ पे नोज़ है, अब ये नोज़ से nasal cavity स्टार्ट हो रही है। अगर हम एक्सटर्नली देखें, नोज़ से स्टार्ट हो रही है और यहाँ तक, ये इसको मैं यहाँ तक यहाँ तक यहाँ तक ये nasal cavity है। यहाँ से ये स्टार्ट हो रही है और यहाँ पे एंड हो रही है, यानी कि इसकी एंडिंग भी टू ओपनिंग्स पर होती हैं। ये एक ओपनिंग ये है और एक ओपनिंग ये है, यानी कि एंड भी दो ओपनिंग्स पर हो रहा है उस nasal cavity का। nasal cavity यहाँ से यहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक, ये वाला जो हिस्सा है। अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि नोज़ nasal cavity को एनक्लोज कर रहा है, बंद कर रहा है। एंडिंग जो हो रही है वो नोज़ पर हो रही है। और अगर अंदर से देखें तो फिर जो है वो स्टार्टिंग जो होती है वो pharynx के बाद, pharynx में इसका जो दूसरा हिस्सा होता है वह pharynx होता है, यानी नोज़ से pharynx तक जो है वो nasal cavity है। ठीक है, अब ये हिस्सा जो है यहाँ से यहाँ तक nasal cavity ये है। ठीक हो गया। उम्मीद है कि आपको nasal cavity की समझ आ गई होगी कि ये कहाँ से शुरू हो रही है, नाक से, नोज़ से, कहाँ तक, pharynx तक। यानी कि ये हमारा अगर इंसानी नाक है, ठीक है, तो अब ये नाक से यहाँ से ये स्टार्ट हो रही है और स्टार्ट होते हुए इसका जो एंड है ना वो होता है pharynx से पहले तक। यहाँ से एक और ये टू ओपनिंग्स होती हैं, ठीक है। ये ओरल कैविटी की तरफ जा रही आ, आती है, इधर से फूड आती है, यहाँ से फिर एक ही एक बड़ी नाली शुरू होती है जिसे हम pharynx कहते हैं, यानी दूसरा हिस्सा उसका ये वाला, ये वाला, ये है pharynx, pharynx, ठीक है, यानी कि pharynx तक अब यहाँ से शुरू हो रहा है। तो ये तो है ना हमारी nasal cavity. अच्छा, अब nasal cavity की जो ओपनिंग्स हैं उनके बारे में मैं आपको बताता हूँ। उसकी ओपनिंग्स मैंने कहा है जैसे कि स्टार्टिंग में टू ओपनिंग्स हैं, नोज़ है, नोज़ की फिर टू ओपनिंग्स हैं, और एंड में जिन्हें हम एक्सटर्नल इंटरनल ओपनिंग्स कहते हैं, अंदर वाली, ये इंटरनल ओपनिंग्स हैं और ये एक्सटर्नल। एक्सटर्नल जो है यानी नोज़ जो है वो कंसिस्ट करता है टू ओपनिंग्स ये। अब इन टू ओपनिंग्स को nostrils कहते हैं, नथने, ठीक है। इनको क्या कहते हैं? nostrils, nostrils, ठीक है। और नस nostrils जो हैं वो सेपरेटेड होती हैं वॉल से, यानी कि समझ लें कि nose is divided, nasal cavity is divided into two portions, यानी कि इस nasal cavity को डिवाइड किया गया है टू पोर्शंस में, ये देखें टू पोर्शंस में, और यानी दोनों portions divided by a separated by a wall, यानी एक वॉल से ये दोनों को सेपरेट किया गया है। और उन दो होल्स को यानी उन ओपनिंग्स को हम nostrils कहते हैं। यानी nostrils पे nasal cavity ख़त्म हो रही है, बंद हो रही है। Enclose, nose encloses the nasal cavity, nasal cavity को बंद करने वाला नोज है। नोज एक ओपनिंग्स हैं, टू ओपनिंग्स का एक कंसिस्ट करता है, ठीक है। एंड कहाँ हो रहा है? एंड भी फिर एक्सटर्नल इंटरनल ओपनिंग्स हैं दो। वो कैसे? अब मैं आपको यहाँ ये चीज़ जो है ये है ओरल कैविटी, ओरल कैविटी। अब यहाँ से क्या जा रही है? यहाँ से फूड, हम फूड इंजेक्ट करते हैं। जब फूड इंजेक्ट करते हैं आपको ये समझ आ रहा होगा कि ये फूड जा रही है, ठीक है। जब इसमें फूड आ रही है और इससे क्या आ रही है? इससे हवा आ रही है, एयर। अब एयर जो है वो इधर आ रही है। अब यहाँ पे भी टू ओपनिंग, यानी कि जो nasal cavity एंड हो रही है वो भी टू ओपनिंग्स पर हो रही है, ठीक है। अब एंड हो गई, उसके बाद यहाँ इसके अंदर हवा आ गई इधर से, और इधर से क्या आ गई? फूड आ गई। यानी कि जो pharynx है ये वाला हिस्सा, इसमें हवा भी है और प्लस फूड भी है। ये एयर है nasal cavity से, और ओरल कैविटी से क्या आ रही है? फूड, ठीक है। अब ये जो pharynx हो गई, pharynx इसका मतलब ये हुआ कि ये कॉमन पाथ है फूड और एयर का। ये क्या है? इसको हम कह सकते हैं pharynx, P H A R Y N X, pharynx, ठीक है। वही मैंने जो यहाँ पे आपको बताया है, nasal cavity के बाद दूसरा हिस्सा जो शुरू होता है वो pharynx का होता है, यानी कि nasal cavity से हवा आ गई और ओरल कैविटी से फूड आ गई, और दोनों हवा और फूड एक ही जाके नाली के अंदर गिर गई, मतलब वहाँ आई जहाँ पे एयर और फूड दोनों ही आगे ट्रैवल करेंगी। तो pharynx जो जी वो फूड को और एयर को कॉमन पाथ है फूड और एयर का, मस्कुलर पैसेज है फूड और एयर का, तो वो लेके जाएगी आगे।
ये जी था हमारा nasal cavity, उसके बाद pharynx आ गई। अब एक चीज़ मैंने आपको बतानी है कि जो nostrils हैं, nostrils का फंक्शन क्या है, यानी कि मज़ीद उसकी थोड़ी सी चीज़ मैं स्किप कर रहा था, वो आपको बताना ज़रूरी है कि nostrils के अंदर दो चीज़ें होती हैं। एक होता है फ्लूइड जिसे हम म्यूकस कहते हैं, और एक फाइन हेयर यानी कि बारीक बारीक बाल होते हैं अंदर, ठीक है, बारीक बारीक हेयर होते हैं ऐसे। तो अब वो जो बारीक बारीक बाल होते हैं, फाइन हेयर्स, फाइन हेयर्स, बारीक बाल, और दूसरे नंबर पे क्या होता है, म्यूकस। इन दोनों का काम क्या है कि हमारे बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करना। यानी दो काम हैं। जो फाइन हेयर्स हैं उनका काम यह है कि जब डस्ट हवा के अंदर, जब नाक में एयर पास होगी तो उसके अंदर जो डस्ट पार्टिकल्स होंगे वो फिल्टर होंगे, यानी वो जो फाइन हेयर्स हैं, छोटे छोटे उसके बारीक बारीक बाल हैं, उन बालों के साथ वो ज़र्रात चिपक जाएंगे और इस तरह हवा फिल्टर होके अंदर जाएगी, डस्ट वाली हवा नहीं जाएगी अंदर। और जो म्यूकस है, फ्लूइड है, उसका काम यह है कि मॉइस्चर करना, मतलब नमी पैदा करना, यानी कि जो हवा है उसके टेम्परेचर को मेंटेन करना ताकि हमारा अंदर का जो बॉडी टेम्परेचर है वो मेंटेन रहे, यानी हवा को वार्म्स करना, ठीक है। अगर बहुत ठंडी हवा होगी तो वो वार्म अप होगी और फिर अंदर जाएगी, बहुत गर्म होगी तो वो कूल डाउन होगी थोड़ी सी, यानी हमारी बॉडी के अंदरूनी टेम्परेचर के साथ वो हवा के टेम्परेचर को मेंटेन करता है। ये म्यूकस का, यानी म्यूकस और फाइन हेयर दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं नोज़ के नोज़ के लिए, ठीक है। और ये एंट्रेंस है हमारी हवा की, इन्होंने ही पास आउट करना होता है, ठीक है। और यही हवा को बिल्कुल फिल्टर करके, डस्ट से बचा के, डस्ट उससे वॉश आउट करके, हवा को साफ़ करके, उसको जो है ना उसके टेम्परेचर को रेगुलेट करके बॉडी के अंदर भेजते हैं। ठीक हो गया जी। अब pharynx हो गई। pharynx के बाद अब आगे ये सिचुएशन नहीं है कि फूड और एयर इकट्ठी आगे जाएगी, नहीं। जब pharynx के बाद, ये pharynx है, pharynx के बाद एक और हिस्सा आता है, एक एक जिसे हम कहते हैं glottis. glottis एक और ओपनिंग है, glottis. मैं इसको साइड वाले को थोड़ा सा रेज कर देता हूँ, मिक्स हो जा रहा है, ठीक हो गया। ये है जी glottis, ये glottis, ये ये वाली, ये एक ओपनिंग है।
ये। अब ये जो ओपनिंग है ये वाली, इस ओपनिंग का क्या काम है? इस ओपनिंग का काम ये है कि जो हवा है ना, यानी pharynx से pharynx से जस्ट एयर को लेगी। क्या करेगी? pharynx में फूड और एयर दोनों हैं, लेकिन ये glottis ऐसी ओपनिंग है जो एयर को लेती है, फूड को नहीं। फूड के लिए बंद हो जाएगी, फूड के लिए ये रास्ता बंद कर देती है, लेकिन एयर को ये ले लेती है। और यानी कि ये ओपनिंग है एक, इसको कहते हैं glottis. glottis से एक रास्ता ये जो यानी कि समझ लें कि वो खोलती भी है हवा के लिए और फूड के लिए बंद करती है, यानी ये प्रोटेक्ट करती है फूड पार्टिकल्स को हमारी उस larynx के अंदर आने से। यानी उसके आगे voice box है, यानी कि glottis है, एपिग्लॉटिस के बताता हूँ मैं आपको। voice box, voice box में अगर पानी का एक कतरा चला गया या फिर फेफड़ों में पानी चला जाएगा, अगर ज़र्रात चले गए खुराक के तो वो भी फेफड़ों में चले जाएंगे। तो मतलब आपने सुना होगा कि फेफड़ों में पानी पड़ गया है, वो इसी सिचुएशन से होता है कि जब ये glottis एपिग्लॉटिस जो होती हैं ना, ये किसी तरीके से सही फंक्शनल ना हो और वो फेफड़ों के अंदर, यानी larynx जब voice box में गया तो voice box के साथ windpipe में गया, windpipe से गया तो bronchi में, bronchioles में, alveoli में, alveolar ducts फेफड़े में चला गया। इसलिए ज़र्रात को, खुराक के ज़र्रात को और पानी को बचाना बहुत ज़रूरी होता है कि वो larynx में, voice box में दाखिल ना हो, windpipe में दाखिल ना हो। तो glottis का काम ही यही है, glottis का काम यही है उसको प्रोटेक्ट करना फूड को। अच्छा, एपिग्लॉटिस का काम क्या है? अब एपिग्लॉटिस जो है वो गार्डेड, यानी कि वो सॉरी जो glottis is guarded by a flap of tissue, यानी ये एक टिश्यू है जो उस उसकी ओपनिंग को कंट्रोल करता है। मतलब उस उसको गा, गार्ड कहते हैं ना, जो बाहर यानी दरवाजे पे अगर वो जो होते हैं ना, वो गार्ड दो ठहरे होते हैं, वो दरवाज़ा आने वाले के लिए खोलते हैं, फिर जब जला जाता है तो उसको बंद करते हैं, इस्तकबालिया जिसे हम कहते हैं। तो ये एक जो एपिग्लॉटिस है ये उस glottis की फंक्शनिंग फंक्शनिंग को क्या कर रही है, कंट्रोल। यानी कि हवा जब आ रही होगी तो ये उसको बंद कर देगी, ओ सॉरी फूड, जब फूड आ रही होगी तो उसको बंद करेगी, जब हवा आएगी तो खुलेगी। यानी इसका काम क्या है एपिग्लॉटिस का? glottis और एपिग्लॉटिस का फंक्शन एक ही है, ठीक है। यानी glottis is guarded by flap of tissue called epiglottis. तो ये एपिग्लॉटिस भी मैं इधर मेंशन करता हूँ, ये टिश्यू जो है ना, फ्लैप ऑफ टिश्यू, ये एपिग्लॉटिस है, एपिग्लॉटिस। ठीक हो गया। अच्छा जी, अब उसके बाद क्या आ गया नेक्स्ट? larynx, voice box.
ठीक है। अच्छा जी, अब voice box is very important for us. क्यों? क्योंकि इसी से तो हमारी एक, कहते हैं इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया गया है। स्पीच आपने सुना होगा नाम, स्पीच, हमारी ज़बान, बोलना। ये स्पीच कैसे बनती है? मूवमेंट ऑफ लिप्स, होठों की मूवमेंट, टंग, ज़बान की मूवमेंट, जा की मूवमेंट, ठीक है। और उसके बाद जो हमारे अंदर voice box में वोकल कार्ड्स हैं उनकी मूवमेंट, वाइब्रेशन, इन चीज़ों के रिज़ल्ट में हमारी एक लैंग्वेज स्पीच बनती है। स्पीच is the ability, यही एक खासियत है जो इंसान को प्रायोरिटी देती है फॉर टू अदर ऑर्गेनिजम्स, दूसरे जानदार, यानी कि जो हमारे वो वो ये जो voice box है, यही इसी का नतीजे से ही हमारी आवाज़ बनती है और हम बोलते हैं। लैंग्वेज है हमारी, मुख्तलिफ लहजे हैं हमारी, मुख्तलिफ ज़बानें हैं, वो इसी वजह से इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहा गया है। तो voice box is the box of producing sound, ये साउंड पैदा करने का एक आला है, डिवाइस ऑफ प्रोड्यूसिंग साउंड भी कहते हैं इसे। अच्छा, इसमें ख़ास बात क्या है? इसमें ख़ास बात यह है कि इसके अंदर ये जो larynx है, L A R Y N X, larynx. अब ये जो larynx है, larynx के अंदर क्या होते हैं? फाइब्रस बैंड्स होते हैं, fibrous bands, two pairs of fibrous bands. जब ये फाइब्रस बैंड वाइब्रेट करते हैं, वाइब्रेट कब करेंगे? जब एयर एंटर होगी, हवा, ठीक है, वाइब्रेट करेंगे, वाइब्रेट करेंगे तो क्या पैदा होगा? साउंड पैदा होगा। वोकल कॉर्ड्स क्या चीज़ें, दोबारा बता रहा हूँ, वोकल कॉर्ड्स जब वाइब्रेट करते हैं तो साउंड पैदा होता है। और वोकल कॉर्ड्स ऐसे थोड़ी वाइब्रेट कर लेंगे, हवा उसमें से पास होती है। यानी जब हम हमारे हम हवा लेते हैं, मुंह बंद कर दें, अगर मुंह बंद कर लें, मुंह पे हाथ रख लें ऐसे, या कुछ भी कर लें, आवाज़ आती है? नहीं आती, क्योंकि हवा अंदर जाएगी तो आवाज़ पैदा होगी ना, वाइब्रेशन होगी वोकल कॉर्ड्स की तो आवाज़ आएगी। मुंह बंद कर दें, पट्टी बांध दें उसके ऊपर, नहीं, हम अगर हवा नहीं दाखिल हो रही तो आवाज़ भी नहीं आ रही। ठीक हो गया। अच्छा जी, उसके बाद larynx के अंदर हवा आ गई, लेकिन यहाँ पे एक सवाल तो रह गया, हवा तो आ गई larynx के अंदर, तो फूड कहाँ गई? तो फूड के लिए फिर pharynx जो है ना वो तो ख़त्म हो गई ना, pharynx तो आगे डिवाइड होगी दो हिस्सों में, एक larynx में, एक आ जाती है ओएसोफेगस, दूसरी नाली, ये वाली, ये इसमें आ गई फूड और इसमें आ गई एयर। एक तरफ एयर, एक तरफ फूड। फूड ओएसोफेगस में चली गई, एयर larynx में आ गई। अब हमारा ओएसोफेगस की तरफ काम खत्म। ओएसोफेगस का हमारा नहीं, इस टॉपिक के कहीं दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है। हमारा ताल्लुक सिर्फ अब आ रहा है किसके साथ, जो एयर का पैसेज है, हमने सिर्फ उसी पैसेज को डिस्कस करना है। तो हम ओएसोफेगस में फूड चली गई, फूड का हमारा ताल्लुक खत्म हो गया। हम हवा को देखते हैं तो वो larynx में है। larynx के बाद कहाँ आ गई, ट्रेकिया में। फर्दर ये वाला हिस्सा, इसको कहते हैं ट्रेकिया। ट्रेकिया, ये जो सी शेप्ड रिंग्स नजर आ रहे हैं ये वाले, ये कार्टिलेजेस होते हैं, कार्टिलेज के बने होते हैं। और ये I think almost twelve centimetre long होता है। और ये कार्टिलेजेस रिंग्स होते हैं। और इन कार्टिलेजेस रिंग्स का काम ये है कि हमारी जो इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी रखना, मतलब यानी कि इस तरह ये टूट ना जाएं, ब्रेक डाउन ना हो जाएं जब इनके अंदर हवा ना हो, खोखले, क्योंकि खोखली चीज़ टूट जाती है जब उसके अंदर हवा बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, खोखली, वो उसके ब्रेक होने का ख़तरा ब्रेक होने का ख़तरा होता है। तो इसलिए ये जो रिंग होते हैं ना, ये रिंग उसके अंदर एक लचक सी रखते हैं और यानी कि ब्रेक डाउन होने से प्रोटेक्ट करते हैं। ये तो था जी ट्रेकिया। अब ट्रेकिया फर्दर जो है, फर्दर ट्रेकिया दो ट्यूब्यूल्स में ट्यूब्स में डिवाइड हो जाता है। ये दो नालियां, एक ये है, एक ये है, ये वाली, ये वाली, इनको कहते हैं bronchi. एक को कहते हैं ब्रोंकस और दो को कहते हैं bronchi. यानी कि ये जो है ये वाली, इसको हम कहेंगे ब्रोंकस, ये वाली, ये ब्रोंकस, ये ब्रोंकस, और दोनों को कहेंगे bronchi. ठीक है। अच्छा, फिर ये bronchi जो हैं ये फर्दर आगे डिवाइड हो जाती हैं छोटी छोटी ट्यूब्स के अंदर, इनको हम कहते हैं bronchioles. Bronchioles ये फर्दर है, ये bronchioles, bronchi फिर bronchioles, दो bronchi मतलब दो bronchi एक ब्रोंकस, दो होती हैं तो इसे हम bronchi कहते हैं। Bronchi फर्दर डिवाइड होकर छोटी ट्यूब्यूल्स बनाती हैं, उन्हें हम कहते हैं bronchioles. तो ये bronchioles हो गई। अच्छा, bronchioles फिर फर्दर मजीद डिवाइड होती जा रही हैं, जब bronchioles मज़ीद डिवाइड हुई तो ये alveolar ducts बनाती हैं, alveolar ducts. अब मैंने यहाँ पे ये ये एल्वियोलर डक्ट, ये जो मैंने इसको कवर किया हुआ है ना एरिया, ये वाला, यानी ये एक डक्ट का एक हिस्सा लिया है। अब ये एल्वियोलर डक्ट है। अब इस डक्ट को, डक्ट के आगे जो होते हैं ना वो alveoli होती हैं, पैकेट्स होते हैं। पूरा फेफड़ा जो होता है वो इन alveoli का बना होता है। अब ये चीज़ alveoli मैं आपको खोल के दिखा रहा हूँ, ओपन करके, मतलब जूम करके। तो अब ये alveoli है और ये डक्ट है, ये डक्ट है एल्वियोलर डक्ट, और ये alveoli है। तो ये हिस्सा इसको दिखा रहे हैं। अच्छा, अब ये alveoli क्या है, मैं आपको शुरू में भी बताया था कि alveoli are the air spaces. इनके अंदर हवा ट्रैप होती है, यानी कि जब हम सांस लेते हैं बाहर से, ऑक्सीजन जब आती है तो ये सारा एयर पैसेज को ट्रैवल करती हुई, मतलब एयर पैसेज करती हुई, पास होती हुई, जब फेफड़ों में आती है तो फेफड़ों के अंदर इन्हीं थैलियों के अंदर, इन्हीं पैकेट्स के अंदर ट्रैप हो जाती है, जिससे हमें ऑक्सीजन मिलती है। यही इन्हीं के अंदर, मतलब एक स्टोरेज है ये हवा का, और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से बाहर निकल जाती है और ऑक्सीजन इनके अंदर स्टोर हो जाती है। क्योंकि अगर फेफड़ा ख़राब होता है, कहते हैं जब हम लंग्स पढ़ेंगे ना, जब लंग्स में क्या होता है, ख़राब होता है, तो यही होता है कि एल्वियोलर, उनकी जो alveoli होती हैं वो फट जाती हैं। जब alveoli फट जाती हैं, सरफेस एरिया कम हो जाता है, तो फिर क्या होता है, लंग कैंसर होता है। मतलब यानी कि फिर वो हवा, ऑक्सीजन जो होती है वो फेफड़ों के अंदर रुकती नहीं है, ठहरती नहीं है। हवा सांस लेते हैं और सांस के साथ बाहर चली जाती है। जब बाहर चली जाएगी, ऑक्सीजन मौजूद ही नहीं रहेगी जिस्म में, तो फिर क्या होगा, फिर तो डिफ़िकल्टी होगी ब्रीथिंग में, और इंसान को बीमारी हो जाएगी, बीमारियां हो जाएंगी। तो ये इसीलिए होता है। तो ये alveoli हैं। अच्छा, अब ये जो मैंने साथ एक एक पैकेट को मैंने कवर किया हुआ है, वैसे ये सब के कवर होता है, इनके साथ वेन्यूल्स और आर्टरियोल्स होती हैं, यानी कि ब्लड। अब अक्सर में जो ऑक्सीजन है उसने ब्लड में शामिल होना है, और अगर इन्हीं पैकेट्स को वेन्यूल्स और आर्टरियोल्स ने कवर ना किया हुआ हो, घेरा ना हुआ हो, यानी ये alveoli are surrounded by the arterioles and venules, क्योंकि इनके अंदर क्या है, इनके अंदर ऑक्सीजन है, और ऑक्सीजन ने शामिल होना है किसके अंदर, इन्हीं ब्लड वेसल्स के अंदर, और ब्लड वेसल से ही ऑक्सीजन जो है वो alveoli के अंदर दाखिल होती है, और alveoli से सॉरी alveoli के अंदर से ऑक्सीजन ब्लड में जज्ब होती है, इधर से इनके अंदर, ठीक है, वो साथ है ना, घेरे हुए हैं ना। alveoli के अंदर हवा आ गई, उस हवा में अब कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन जो होगी वो चली जाएगी किसके अंदर, इन ब्लड वेसल्स के अंदर। तो ये जी हमारे पास था air passage way. तो उम्मीद है कि आपको ये air passage way समझ आ गया होगा। मज़ीद इसमें जो थोड़ी बहुत डेफिशिएंसी है या जो alveoli है, यानी alveoli की फर्दर डिटेल इसको इंशाल्लाह एक लेक्चर और बनाएंगे जिसके अंदर हम alveoli को फिर ज़्यादा थोड़ा सा डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन आज मकसद सिर्फ इतना था air passage way को डिटेल के अंदर समझाना। बाकी इसका एक छोटा सा हिस्सा जो पोर्शन है वो एक नई एक और वीडियो भी हम बनाएंगे जो alveoli पर होगा स्पेसिफिक और लंग्स पर होगा। ठीक है जी, thank you. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।